Hello friends, welcome to my YouTube channel Infinite Online Classes. My name is Lovely Tiwari from Infinite Online Classes. Guys, आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज का टॉपिक है मौर्य वंश। आज हम मौर्य वंश के बारे में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली मेम्बर के साथ शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दें कि मौर्य वंश का जो टाइम पीरियड है वो क्या है। तो मौर्य वंश 322 बीसी से एक सौ पचासी बीसी तक चला। ये जो समय है ये काफ़ी लंबा समय था मौर्य वंश के लिए। फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था कि किस प्रकार से मगध साम्राज्य का उदय हुआ और मगध राजवंश में कई राजवंशों का उदय हुआ, उसी क्रम में से था एक मौर्य वंश। तो आज हम लोग मौर्य वंश के बारे में पढ़ेंगे और यहाँ से जो इम्पोर्टेंट राजा हैं उनका नाम हम आपको बता दें। यहाँ से जो इम्पोर्टेंट राजा हैं वो हैं बिंदुसार, अशोक और चंद्रगुप्त मौर्य। इन्हीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इन लोगों के द्वारा किए गए निर्माण कार्य और इन लोगों के द्वारा किए गए महत्वपूर्ण युद्ध, ये सारी चीज़ें हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। नंदवंश का जो अंतिम शासक था वो था घनानंद। घनानंद जो कि इतिहास में बहुत ही क्रूर शासक के रूप में जाना जाता है और घनानंद को पराजित करके चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना किया। इसमें इनकी मदद चाणक्य ने किया। चाणक्य जिसे कि कौटिल्य के नाम से भी जानते हैं। चाणक्य का नाम तो लगभग सभी लोगों ने सुना होगा। इन्हें कौटिल्य के नाम से भी जानते हैं और विष्णुगुप्त विष्णुगुप्त के नाम से भी जानते हैं। इन्हीं की सहायता से चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना किया। अब हम देखेंगे फ्रेंड्स मौर्य वंश के प्रमुख राजा। तो मौर्य वंश के जो प्रमुख राजा हुए हैं, यानी कि राजाओं का क्रम देखेंगे मौर्य वंश में, तो इसमें जो सबसे पहले हुए हैं ये हैं चंद्रगुप्त मौर्य। मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था। चंद्रगुप्त मौर्य ने 322 बीसी में मौर्य वंश की स्थापना किया और इनका जो शासनकाल है वो 322 बीसी से दो सौ अट्ठानवे बीसी तक रहा। दो सौ अट्ठानवे बीसी तक ये मौर्य वंश के शासक बने रहे हैं। फ्रेंड्स, यहाँ एक विचारधारा और आती है कि चंद्रगुप्त मौर्य के जातीय संबंधी जानकारी में बहुत सारी विचारधाराएं फेमस हैं। तो इसमें हम देखेंगे जो पहला है वह है कि जैन धर्म ग्रंथ और बौद्ध धर्म ग्रंथ, इसमें इनको जो है क्षत्रिय कहा गया है। जबकि जो दूसरा है कि ये मुद्रा राक्षस और पुराण ब्राह्मण ग्रंथ, इसमें इनको शूद्र कहकर संबोधित किया गया है। फ्रेंड्स, मौर्य वंश के मौर्य वंश में चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में अलग अलग विचारधाराएं फेमस रही हैं। चंद्रगुप्त मौर्य के जातीय संबंधी जानकारी में बहुत ही मतभेद है, तो इसमें सबका अपना अलग अलग मानना है। और यहाँ से जो एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है ये बनता है कि क्वेश्चन है ये कि यूनानी साहित्य में चंद्रगुप्त मौर्य को किस नाम से जाना जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये लगभग सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसको ध्यान रखना कि यूनानी साहित्य में चंद्रगुप्त मौर्य को किस नाम से जाना जाता है। तो इन्हें सेंड्रोकोटस कहकर संबोधित किया गया है। ये कहना है इतिहासकार जस्टिस स्ट्रेबो का। इन्होंने कहा है कि यूनानी साहित्य में इन्हें सेंड्रोकोटस कहकर संबोधित किया गया है। और दूसरा जो है वो है इतिहासकार, दूसरा है वो इतिहासकार हैं एपियन, एपियन और प्लूटार्क। एपियन और प्लूटार्क ने इन्हें एंड्रोकोटस कहकर संबोधित किया है। फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य विस्तार के बारे में। चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा भारत में साम्राज्य विस्तार। फ्रेंड्स, चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य ने इतना बड़ा साम्राज्य विस्तार किया कि पश्चिम से, पश्चिम में ईरान के बाद अफगानिस्तान की सीमा से लेकर बंगाल तक और उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में कर्नाटक तक मौर्य वंश स्थापित हुआ। यह पहला अवसर था जब किसी एक साम्राज्य का इतने बड़े भू, विशाल भूभाग पर शासन था। चंद्रगुप्त मौर्य को भारत का, भारत के एकीकरण का पहला व्यक्ति के रूप में भी देखा जा सकता है, जिसने संपूर्ण भारत को एकत्र करने का प्रयास किया। फ्रेंड्स, अब हम देखेंगे कि चंद्रगुप्त मौर्य का सबसे महत्वपूर्ण युद्ध। तो चंद्रगुप्त मौर्य का जो सबसे महत्वपूर्ण युद्ध है वो है तीन सौ तीन सौ पाँच बीसी में सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच जो युद्ध हुआ वो 305 बीसी में हुआ। ये युद्ध सेल्यूकस निकेटर से हुआ था, जो, जो कि पराजित भी हुआ। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आया होगा कि सेल्यूकस निकेटर कौन था। तो सेल्यूकस निकेटर ये सिकंदर का सबसे योग्य सेनापति था, बहुत ही योग्य सेनापति था और तक्षशिला क्षेत्र का राजा ये सिकंदर के द्वारा बनाया गया था। इस युद्ध में सेल्यूकस पराजित हो गया और चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस निकेटर के बीच संधि हो गई। सिकंदर भारत से जब वो वापस जा रहा था, वो भारत से जब वो वापस जाता है तब सेल्यूकस निकेटर को अपने विजित प्रांत का राजा बनाकर जाता है और उसी के साथ चंद्रगुप्त मौर्य की लड़ाई हुई, जिसमें सेल्यूकस निकेटर पराजित हुआ और सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच संधि हो गई। तो अब हम देखेंगे संधि की शर्तें। संधि की शर्तें, इसमें जो पहला शर्त है वो है कि मेगास्थनीज नामक का नामक जो दार्शनिक है वो राजदूत के रूप में सेल्यूकस निकेटर के दरबार में था। वह चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आता है और चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आता है और इंडिका इनकी एक रचना है इंडिका रचना जो है वो मेगास्थनीज की है। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है, तो इसको ध्यान रखना कि इंडिका किसकी रचना है, तो वो मेगास्थनीज की है। और जो दूसरी शर्त है वो यह है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने 500 हाथी सेल्यूकस निकेटर को दिया और बदले में सेल्यूकस ने इन्हें हेरात, काबुल, कांधार और मकरान के क्षेत्र चंद्रगुप्त मौर्य को दिया। तीसरा जो है वो है कि सेल्यूकस निकेटर की पुत्री हेलेना, हेलेना का विवाह चंद्रगुप्त मौर्य से हुआ और दोनों के बीच वैवाहिक संबंध स्थापित हुआ। इस प्रकार से यह घटना बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है। फ्रेंड्स, यहाँ से जो अब अगला क्वेश्चन बनता है वो यह है कि कौन से इतिहासकार ने आ, कौन से इतिहासकार के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य के पास छः लाख की सेना थी। तो ये इतिहासकार जस्टिन प्लूटार्क का मानना है। जस्टिन प्लूटार्क ने जस्टिन प्लूटार्क के अनुसार सिकंदर के पास छः लाख की सेना थी और उस छः लाख की सेना की मदद से चंद्रगुप्त मौर्य ने पूरे भारत को पूरे भारत को रौंद डाला और पूरे भारत में पूरे भारत को अपने साम्राज्य में मिला लिया। फ्रेंड्स, ऐसा जस्टिन प्लूटार्क का कहना है। अगला क्वेश्चन जो बनता है वो है कि जीवन के अंतिम समय में चंद्रगुप्त मौर्य ने कौन सा धर्म अपना लिया था? तो इन्होंने जैन धर्म अपना लिया था। जैन धर्म अपना लिया था और दो सौ अट्ठानवे बीसी में वो भद्रबाहु के साथ, दो सौ अट्ठानवे बीसी में वो भद्रबाहु के साथ श्रवण बेलगोला चले गए। श्रवण बेलगोला, श्रवण बेलगोला बहुत ही फेमस स्थान है जैन धर्म के लिए। और अगला क्वेश्चन जो हाँ, और यहीं से इन्होंने संलेखन, संलेखन या संतरा विधि, संतरा विधि से अपना प्राण त्याग दिया। अब संलेखन विधि क्या है? तो संलेखन विधि में ये होता है कि इस विधि में भूखे प्यासे रहकर प्राण त्याग दिए जाते हैं। तो इसी संलेखन विधि से चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना प्राण त्याग दिया। अब हम बात करेंगे राजाओं के क्रम में जो अगली नेक्स्ट हैं वह हैं बिंदुसार। बिंदुसार के बारे में बात करेंगे तो बिंदुसार जो हैं, बिंदुसार इनका जो शासन है वो दो सौ अट्ठानवे बीसी से दो सौ तेरह बीसी तक रहा। ये राजा बने रहे। फ्रेंड्स, बिंदुसार को हम अन्य नामों से भी जानते हैं। उस बिंदुसार को अमित्रघात, जिसका मतलब होता है शत्रु विनाशक, वरिसार, अजात शत्रु और जैन धर्म ग्रंथ में इन्हें सिंहसेन भी कहा गया है। फ्रेंड्स, बिंदुसार से जुड़ा हुआ कुछ जुड़े हुए कुछ प्रमुख बिंदु भी ये भी हैं कि जब बिंदुसार शासन के दौर में था तब तक्षशिला क्षेत्र में विद्रोह हो रहे थे और वहाँ के जो छोटे-छोटे राजा थे वो सीधा सत्ता को चुनौती देने का प्रयास कर रहे थे।
बिंदुसार के शासनकाल में तक्षशिला क्षेत्र में दो प्रमुख विद्रोह, तो इन विद्रोह को दबाने के लिए उन्होंने किसे भेजा था, ये यहाँ से महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जाता है। फ्रेंड्स, इस विद्रोह को दबाने के लिए बिंदुसार ने अपने दो पुत्रों को क्रमिक रूप से भेजा था। पहला जो है वो सुसीम है, सुसीम जो कि सफल नहीं रहा, और दूसरा है अशोक। अशोक को भेजा था, उन्होंने विद्रोह को दबाया और सफल भी हुए। कहा जाता है कि इसी घटना से कहा जाता है कि इसी घटना के बाद यह माना जाने लगा कि अशोक में प्रशासनिक योग्यता है। इसके अलावा बिंदुसार के विदेशी संबंध, इसके बारे में भी चर्चा है। बिंदुसार के जो विदेशी संबंध हैं ये भी चर्चा में रहे हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ से जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो यही है कि बिंदुसार ने तक्षशिला क्षेत्र में हुए विद्रोह को दबाने के लिए किसे भेजा था। तो पहला उन्होंने सुसीम को और दूसरा अशोक को भेजा था, ये ध्यान रखना। फ्रेंड्स, अब हम देखेंगे बिंदुसार के विदेशी संबंध। तो इसमें जो पहला आता है वो सीरिया। सीरिया के राजा थे इंडियोकस। इंडियोकस सीरिया के राजा थे। बिंदुसार ने इंडियोकस को एक पत्र भेजा था जिसमें उन्होंने तीन चीज़ों की मांग की थी। उसमें जो पहला था वो सूखे अंजीर, दूसरा शराब और तीसरा दार्शनिक। फ्रेंड्स, यहाँ से यह प्रश्न बन जाता है कि क्वेश्चन है कि सूखे अंजीर, अंगूरी शराब और दार्शनिक, बिंदुसार ने इन तीनों चीज़ों की मांग कहाँ के शासक से किया था? तो ये सीरिया के शासक इंडियोकस प्रथम से किया था। इंडियोकस प्रथम ने अंजीर, सूखी सूखे अंजीर, अंगूरी शराब भेजा, लेकिन दार्शनिक को नहीं भेजा, क्योंकि उनका जो मानना था, उनकी परंपरा के अनुसार दार्शनिक नहीं भेजे जाते थे। दूसरा जो संबंध है वो है मिस्र। मिस्र का राजा था डाल्मी सेकंड। डाल्मी सेकंड ने मिस्र के मिस्र से डायनोसिस नाम का राजदूत बिंदुसार के दरबार में भेजा था। तो फ्रेंड्स, यहाँ से जो यह प्रश्न बन जाता है कि डायनोसिस नामक राजदूत कहाँ से आया था और किसके दरबार में आया था। तो ये राजदूत जो था वो मिस्र से आया था और डाल्मी सेकंड ने बिंदुसार के दरबार में भेजा था। फ्रेंड्स, जिस तरह से ये प्रश्न पूछा जाता है कि मेगास्थनीस किसके दरबार में आया था, उसी तरह से ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि डायनोसिस नामक राजदूत किसके दरबार में आया था। तो ये चीज़ ध्यान रखना। फ्रेंड्स, आगे हम देखेंगे महान सम्राट अशोक के बारे में। तो महान सम्राट अशोक, इनका जो टाइम है वो छः टू सिक्सटी नाइन बीसी से है। टू सिक्सटी नाइन बीसी में वो राजा बने और राजा बनने से पहले वो अवंती क्षेत्र के राज्यपाल के रूप में थे। यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है वो है कि महान सम्राट अशोक के पिता का क्या नाम था, तो वो नाम था बिंदुसार। अगला जो क्वेश्चन बनता है वो है कि अशोक राजा बनने से पहले किस क्षेत्र में शासन कर रहे थे, तो वो अवंती के क्षेत्र में थे, जो जहाँ वो राज्यपाल के रूप में शासन।
अगला जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है वो है कि अशोक का नाम अशोक किस अभिलेख से प्राप्त हुआ? तो ये मास्की गुर्जरा अभिलेख से प्राप्त हुआ। इस और इनका एक और नाम था देवनाम प्रिय। देवनाम प्रिय के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। अशोक से जुड़ी हुई सबसे जो महत्वपूर्ण घटना है वो दो सौ इकसठ बीसी की घटना है। फ्रेंड्स, जब वह अपने शासन के शासन का आठ वर्ष पूरा करके नवे वर्ष में प्रवेश करता है तो उस समय वह अपनी सुरक्षा और व्यापार के उद्देश्य से कलिंग पर आक्रमण करता है। फ्रेंड्स, कलिंग का तात्पर्य कलिंग किसे कहते हैं? तो वो उड़ीसा को कहते हैं, जिसे हमने पिछले वीडियो में पढ़ा है। तो यहाँ से जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है कलिंग पर आक्रमण। कलिंग पर आक्रमण, कलिंग युद्ध में लाखों लोग मारे गए और लाखों को बंदी बनाया गया। युद्ध भूमि में अशोक ने रोते बिलखते लोगों को देखकर लोगों को देखा और इस स्थिति को देखकर उसने ये घोषणा कर दिया कि आने वाले भविष्य में मैं युद्ध नहीं करूँगा, युद्ध की जगह धम्म नीति अपनाऊंगा, यानी कि धम्म नीति। आगे हम देखेंगे कि धम्म क्या है। यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है वो है कि अशोक ने किस युद्ध के पश्चात अपने धार्मिक नीति में बदलाव किया? तो वो कलिंग युद्ध के पश्चात, कलिंग युद्ध के पश्चात अशोक ने कहा था कि आने वाले भविष्य में मैं युद्ध नहीं करूंगा, बल्कि युद्ध की जगह धम्म नीति अपनाऊंगा। फ्रेंड्स, अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आया होगा कि धम्म क्या है। तो धम्म, धम्म का मतलब है धर्म, यानी कि धर्म के मार्ग पर चलूंगा और युद्ध के मार्ग पर नहीं चलूंगा। इसके बारे में उसने अपने तेरहवें अभिलेख, सॉरी, शिलालेख में बताया है। उसने अपने तेरहवें शिलालेख में बताया है। फ्रेंड्स, यहाँ से जो अगला क्वेश्चन बनता है कि अशोक ने कौन सा धर्म अपना लिया था? तो अशोक ने उपगुप्त नामक बौद्ध भिक्षु से दीक्षा लिया और बौद्ध धर्म अपना लिया था। बौद्ध धर्म अपनाने के बाद वह बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में लग गया। तो अब हम देखेंगे कि अशोक के द्वारा बौद्ध धर्म के प्रचार हेतु किए गए कार्य। तो इसमें जो सबसे पहला है वो कि वो है कि अशोक के द्वारा बौद्ध धर्म के अशोक के द्वारा विभिन्न प्रकार के शिलालेख का निर्माण, शिलालेखों का निर्माण कराना और अलग-अलग जगहों पर शिलालेख स्थापित करवाना और शिलालेखों पर अच्छी-अच्छी बातें लिखवाना जिससे समाज में नैतिकता का प्रचार हो सके। और अशोक ने धार्मिक जगहों, जगहों पर यात्राएं की और अपने शासनकाल में मांसाहार बंद करवाने का निर्णय लिया।
फ्रेंड्स, अशोक के वंशज भी हुए थे, लेकिन उनके बारे में बहुत कम ही, वहाँ से जो क्वेश्चन है वो बहुत कम ही आते हैं। लेकिन मौर्य वंश का जो अंतिम शासक था वहाँ से प्रश्न बनता है। तो मौर्य वंश का जो अंतिम शासक था वो था बृहदत्त। बृहदत्त जो कि वन एटी फाइव बीसी में जिसकी हत्या पुष्यमित्र शुंग ने किया और मौर्य वंश वहीं समाप्त हो गया। फ्रेंड्स, अब हम देखेंगे मौर्य वंश की जानकारी के प्रमुख स्रोत। तो इस मौर्य वंश की जानकारी के दो प्रमुख स्रोत हैं। पहला तो है साहित्यिक स्रोत और दूसरा है पुरातात्विक स्रोत। सबसे पहले देखेंगे साहित्यिक स्रोत। साहित्यिक स्रोत में देखेंगे कि भारतीय और विदेशी इतिहासकारों द्वारा लिखा गया विवरण। इसमें जो पहला है वो है अर्थशास्त्र। तो अर्थशास्त्र के लेखक जो हैं वो हैं कौटिल्य, पहले भी बताए हैं, और इनका जो और नाम है वो है चाणक्य और विष्णुगुप्त। इन्होंने इसमें सप्तांग सिद्धांत दिया है। और दूसरा है इंडिका। इंडिका के लेखक हैं मेगास्थनीज। मेगास्थनीज जो यूनानी यात्री थे, चंद्रगुप्त के दरबार में रहते थे। और इसके अलावा जो अन्य हैं वो हैं पुराण और जैन धर्म ग्रंथ और बौद्ध धर्म ग्रंथ। भारतीय ग्रंथों में भी मौर्य वंश के इतिहास की जानकारी मिलती है। और फिर इसके अलावा एक और है वो है मुद्रा राक्षस, जिसके लेखक हैं विशाख दत्त। विशाख दत्त इनकी रचना के इन्होंने इसमें बताया है कि किस प्रकार से चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य की सहायता से एक कुटिल रचना की और नंद वंश के शासक यानी कि अंतिम शासक घनानंद को पराजित करके मौर्य वंश की स्थापना करते हैं। फ्रेंड्स, घनानंद बहुत ही क्रूर शासक था, इतिहास में वो बहुत ही प्रसिद्ध था। अब हम देखेंगे दूसरा जो है वो है पुरातात्विक स्रोत। पुरातात्विक स्रोत, फ्रेंड्स, पुरातात्विक स्रोत में देखेंगे जो वस्तुएं हमको पुरातत्व से प्राप्त हुई हैं, यानी कि उत्खनन से जो प्राप्त हुई हैं, उनमें क्या जानकारी मिलती है मौर्य वंश के बारे में। तो सबसे पहले जो इसमें आता है वो है कि अशोक के द्वारा बनवाए गए अभिलेख। अभिलेखों पर खुदे हुए अक्षरों के माध्यम से ये जानकारी प्राप्त होती है कि मुख्य रूप से अशोक के समय प्रशासन कैसा था। दूसरा जो है वह है जूनागढ़ से प्राप्त अभिलेख और या फिर भवन स्तूप यानी गुफा, मृदभांड आदि अभिलेख। फ्रेंड्स, मौर्य वंश जो मौर्य काल में मिले हैं, मौर्य वंश की जो जानकारी, मौर्य काल के बारे में जो जानकारी पुरातात्विक अभिलेख, उत्खनन, साहित्यिक स्रोत, पुरातात्विक स्रोत, इन लोगों इनके माध्यम से जो जो भी जानकारी मिली है इन सबको मिलाकर एक अच्छी जानकारी प्राप्त होती है मौर्य वंश के बारे में। फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। फ्रेंड्स, अगले वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे मौर्य प्रशासन और कला के बारे में। Friends, thank you, thanks for watching and friend video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और लाइक कमेंट जरूर करना और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you.